हेलो और वेल्काम यू एगें टुमाइ यूट्यूब सेने लेकेश क्लासेश आई होब अलव यू दूइंग गूट और फिरनल हेल्थी अथ हूं और पराई ब्यास्टे से कर रहे हो ओके यू और रेस्पॉंसिंग मी वेल ओके पट और यू निड़ टू कीप गूइंग ऑन यह जो आप लोगों का जो पराई का जो मोड है ना इसको बना के रखना है क्योंकि नयाने सब को यह मोड रहता है लेकिन धिरे-दिरे क्या हो जाता है और जो बोर हो जाता है और परा पर अगर आप क्या कर रहे है वह कंटीनिव रहा तो भी आप आपका जो डेस्टिनेशन आप पहुश चकते हैं ठीक है तो इसलिए रोज पढ़ना है आज चार गंडा परा काल एक भी नहीं परा और सुबारा गंडा परा उसके बाद दो दिन नहीं परा इसा करके नहीं है तो चलो आज एक नया जोफ्स के साथ एक नया जुन के साथ एक नया टोपीक स्टार करते हैं तो आज हम लोग क्या करेंगे by using predictable how no by using not predictable by using electronic configuration of the elements मतलब अब तक अपलोग को एलेक्रनिक कांफिघरेशन लिखना आ गया होगा। ठीके तो उसी इलेक्रनिक कन्फिघरेशन का यूज करके हम लोग के से टपक्के बोल सकते हैं कि येलियमेन ग्रूप 5 का है, ये इलिमेन नंबर पेडियोट का है। ठीके तो चलो ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है इसलिए क्या करो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो ठीक है और एक पेन और प्रेपर लेकर बेट जाओ पूरा शांती से पानी पीके ठीक है उसके बाद देखना शुरू करो तो बीना देरी करके चलो स्टाट करते हैं What is our topic of discussion? Our topic of discussion is prediction of periods and groups from the electronic configuration of the atom. उसी atom और elements का electronic configuration से how can we tell इने very little interval of time that this element is present in group number X period number Y तो चलो उसके लिए आपको क्या आना परेगा electronic configuration और मैंने आप लोगों इतना दिन जितना वीडियो देखा और आप लोगों जो response मिला उसी हिसाब से मैंने मान लिया कि आप सब लोग को electronic configuration नहीं, electronic configuration में कोई दिक्कत नहीं है, ठीए, ओके, अगर still if you have any दिक्कत, any problem, you can feel free to ask me, okay, then I will make another video, ओके, और बहुत लोग मुझे पार्सनेल मेसेज करके बोला है सार मुझे ये topic समाझ में नहीं आ रहा है, कुभी-कुभी मैं busy रहता हूँ, तो इसलिए आप लोग को मैं रेस्पंस नहीं कर पाता हूँ, I am extremely sorry, ठीक है, अगर आप लोग मुझे message करते रहोगे, तो मैं आकर क्या करूँगा, उसी question को मतलब मैं notes करके राखूँगा, और जब मैं next video बनाऊंगा, सबका doubt ओपर ये मैं एक video बना दोँगा, ठीक है, क्योंकि सबको personally doubt clear करने इतना possible नहीं हो सकता है, ठीक है, कोई बात नहीं, चलो, ओके, तो before that, I go in depth to this lesson, मैं थोड़ा थोड़ा कुछ देखा लाता हूँ, देखो, predictable, मोटा पोटा करके किसा था, मैं रोज ड्रॉगर था हूँ, कुछ ऐसा था, इसा तब का था, है कि नहीं, मैं पहले ही बोला, मैं ड्रोइंग इता ठीक नहीं है, फिर भी इसको accept कर लो, औ यहाँ पर नीचे में क्या होता है, दो होता है, ठीक है, और मैंने क्या बोला था, यहाँ पर दो ग्रूप रहता है, ग्रूप 1 और ग्रूप 2, और इसका लास्ट इलेक्टरन कहा जाता है, S-shell में जाता है, therefore this is known as S-block, this is known as what, S-block, ठीक है, तो जो ग्रूप 1 था, उन लोग का लास्ट इलेक्टरन क्या होता है, N-S-2, हो गया, तो अगर तुम्हें मोटा मोटा करके फूसा, what is the general electronic configuration of S-block, क्या होगा, N-S-1-2-2, मतलब क्वान भी हो सकते, 2 भी हो सकता है, ओके, this is the general electronic configuration of S-block, ओके, good, now, this is what, यहाँ पर ग्रूप 13 से क्या है, ग्रूप 18 तक है, ओके और मैंने बोला था, जो ग्रूप 13 होता है, उनलोग का लास्ट इलेक्ट ने कर भी होता है, N-S-2, N-P-1, इसा करके 14 का, N-S-2, N-P-2, 15 का, N-S-2, N-P-3, N-S-2, N-P-4, N-S-2, N-P-5, N-S-2, N-P-6, यह क्या था, 14, 15, 16, यह होगया, 17, यह होगया, 18, ठीके, तो अबाराल हम लोग इनलोग का जिनलिकर परशन क्या लिख सकता है, N-S-2, सबके पास N-S-2 तो ही, लेकिन यह P का फेलो क्या गर रहा है, भारी कर रहा है, फेली हो रहा है, मतलब डिफरेंट हो रहा है, तो मतलब पीका बिलोग वा N-S-2, N-P-3, मतलब यहापे 2 है, यहापे 3 है, तोटल मेरा के कितना होगा, पास 16 का क्या होगा, 2 प्लास 4 इसलिकल तो 6, तो मैं एक शॉट्टीज बोल देता हूँ, अभी से अगर तुमें कोई भी पूशा, अभी से अगर तुमें कोई भी पूशा, अभी से अगर तुमे 15, तो क्या करना है, कुछ भी, यह सब याद नहीं रखना है, जास 18 मतलब 8, इसी है, अगर 13 मतलब 3, अगर 14 मतलब 4, प्रोब करके देखो, 2 प्लास 2, 4 हो गया, इसी 15, 2 प्लास 3, 5, 16, 2 प्लास 4, 6 हो गया, ठीक है, यहाँ से भी कुशन बन सकता है, आगर तुमीं स्मार्ट बनना है, आशकल कोन महनत करता है, महनत तो करना है, महनत सब करता है, कोई को नहीं करता है, लेकिन जो महनत स्मार्ट ली करता है, उसको क्या मलता है, अपना डेस्टिनेशन पॉस्टने में इजी होता है, ठीक है, सब को अपना डेस्टिनेशन में जाना है, पता नहीं किसका किसको कोपाल में किया लिखा है टिकने रूंट को डॉक्टर बनना एक इसको प नगे गाते मुझे मजा कहाता है पराने में आता है ठीक है इसलिए आपका पैशन है ना वह यह अपकर बन गया तो यूर खुश ठीक है इसलिए only don go for money go for happiness अगर वापे happiness है वापे आपको संती है आप वो काम किजिए है कि नहीं ठीक है इसे करके बीज में बात करते रहेंगे तब ही क्या मज़ात रहेंगे ना ओके तो can you tell me what is the generic electronic configuration of p block yes it is ns2 and p126 okay let's so यहापे जो था मतलब फोर सुथ फोर फीब 6 7 एजो पेर था अप्टू ग्रूप नंबर 3 2 ग्रूप नंबर 12 ग्रूप नंबर 3 2 ग्रूप नंबर 12 ठीके और इसका लास्ट लेक्शन कहां पर एंटर करता था डी शाप शेल में so this is known as d block ठीके यह था d block तो कोन मुझे बाता सकता है वाटी जेनरेल इलेक्रनिक कन्फिगरेशन और d block जल्ली जल्ली अभी कॉमेंट में लिखो अब भी लिखो ओके नहीं लिख रहे हो कोई बात में में लिखता हूं क्या होगा देखो ns2 n-1 d1 to 10 1 to 2 हो सकता है क्योंकि मैंने सबसे हम लोग ने क्रोमिया में गलती कर दिया था क्या था 4s1 3d5 होता है लास्ट में कॉपर में क्या होता है 4s1 3d10 होता है की नहीं होता है दिखाया मैंने ओके तो इसलिए इसलिए जनेरल एक्नीक कन्फिगरेशन अब डी ब्लॉक तो यह पी मजेदर बात बोलने जा रहा हूं वह मजेदर बात क्या है अकर कोई भी एंड क्या होता है प्रिंसिबल नंबर प्रिंसिबल क्वांटम नंबर तो एंड शेल होता है मतलब जो शेल जो भी है उसको क्या बहुत है हमेशा अल्टी मेटल क्या शेल आल्टी मेट छोट उसके बाद एंट मैंनस वान होगा उसका में गया है पैन वाल्टी मस्क्रेशन ए पन अल्टीश नाल्डील ciao यह देगा तो अभी मुझे कोई बताएगा what is n-2 अगर n-2 होगा इस शेल को क्या कहा जाएगा दिखाई नहीं दे रहे कि मैं यह पर लिख जता हो n-2 को एंटी पैनल्टीमेट कोभी कोभी नीट नीट तो पता है सबको और यह दक्टर बनना है और एक भी एग्जाम है की बीपीवाइग के बीपीवाई जिसको इस एक्जाम के बारे में नहीं पता है अभी वीडियो को पॉस्ट करो और गूगल में चार्ज करो फाट इस के भी प्यूआई ओके इस ए बेरी गूद अपर्शुनिटी फ़र यू गाइस ओके यू कैन जोईन आई आई एच्छी है विए हड़ अब आई एच्छी इंडिया इंडिया इंश्टी टॉप हैं not only you are going to study आपको क्या मिलेगा मानी भी मिलेगा मतलब ऐसे स्कॉलार्शिप ठीक है ऐसे इस टाइपन की मानी आपको घर से मानी लेने का ज़रत नहीं है ठीक है तो इसलिए यह सब एक्जाम के लिए क्या करना है यह सब कुश्यन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टन है इ i say suppose i is 4 रहे यह क्या होगया थी हो गया तो उसको क्या बोलेगा पेनल्टी मिट अगर यहाँ पिर शॉय घर मिलेगा यह थे फिलल प्यांट सेट्रेक्रिक कर करके लिए और बी नोन एड़ आनि पेनल्टी मिट एस तो लास्ट में क्या था हम लोग को डी ब्लॉक है आज भी नहीं बोलोंगा क्योंकि आपको अभी दी ब्लोक के आनिमें बोलके बोल नहीं करना चाहता हो ठीक है होगा तो चलो हम लोगा आज यह सब तो टोपिक नहीं था हम लोगा टोपिक क्या था हाउयू केन प्रेड़ीट दढ पोजीचन अंग इलिमेणि इन दा पेडिक टेबल मतला इलिक्तद से केसे फिरीजह हो निकाल सकते हो ओके अभी में जो बोलूँगा उसको आपको मिला के दिखना है तो चलो कोई भीए कीरीमान लेलो उच्छा लेलो इसी सोटा हो लेलो ओके नाइट्रोजन ले-ले-लिया ठीक है नाइट्रोजन ले-लिया नाइट्रोजन केटोमिक नमपर कितना होता है तो जास्ट आपको आउटर मों सिलेक्टने कर वही लिखने से काफी है लेकिन पूरा लेखलो अभी चूटा है 1-2-2-2-2-p कितना हो गया 3 यहां पर 2P का हो गया 3 कितना मजा है देखो क्या निकलना है पेरियर्ट निकलने का जो रूल है मैं यहां पर लीग दिया देखो क्या लिखा मैंने कितना है एक तो दो ही है तो यह है इसी तो अभिएसली इस इन पेरियर्ट नमबर तू देखो इसी मिला के नाखो कौन सा पेरियर्ट में है नाइटर्जन सेगें ने ओके गुद चलो अभी कुछ हो आईरन लेलो आईरन का कितना है 26 अगर आईरन इलेक्रोन कान प्रिकेशन लिखो के तैन यू विल गेट 4s2 3d6 लास्ट का लिखा मैंने पूरा लेख सकते हो तुम लोग भी एक्सपार्ट बन जाओगे धिरे-धिरे 4s2 3d6 तो यहां पे हैस नमबर कितना है यह नहीं है यह है लास्ट इलेक्रोन दी में गया है यह दी में गया लेकिन लेकिन क्या है है मैंने क्या बोला है यह कितना है फूर तो चेक करके देखो आईरन प्रेजेंट नमबर फूर है कि नहीं यह यह ओके लेट्स तक अनाधर एक्जाम्पूल तपूस ले लो आरगन आरगन का कितना होता है 18 अगर आरगन को लिखो कि तो क्या मिलेगा 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 हो गया तो यह पर हाइस्ट भेलो कितना है यह अन का 3 है तो आरगन अभी स्थीन प्रेजेंट नमबर 3 इतना असान है ओके चलो अभी हम लोग क्या देखते हैं आज प्रेडिक्ट ग्रूप असे गर करके और भी कर सकते हो कर लो थे स्कृषकर लो जितना हुंसार कर ओके फोग्रोप तो की से करना है तो गुप के लिए हम लोग क्या करेंगे पहले एस लुग कि लिए देखेंगे फेले का स्वेट पहले कौन एप्टी स्व्लट आरब ये क्रूप में लगना है जो ग्रुप यॉप वान इलीमेंट से टेव लोन ऐस अलकाली मेतल्स वाई इज क्यों आज क्यों पर लिखना है लास्ट ताइम भी लिखने दिया ओनली थार्टी वर्सन इस्टूडेटिंट नहीं लिखा हुझा हुझा है अन्डेट पर से क्यों आ एसे मुझा कर आओ पद लिखना ठीक है जर नोन एस एलकाल लाइन आर्थ मेटल ठीक है अलकाल लाइन आर्थ मेटल ओके चुरू यह सब आम को जानने का जोड़ात नहीं है तो हम लोगों पेरियाट केसे निकलना है ओके इसी बेरी इसी कोई भी होड एस ब्लॉक मैंने देख ग्रूप नंबर ओफ इट देखा ओके तो चलो एक एक्जाम्बू लेते साब उस लीथियाम लीथियाम का किनना होता है थ्री वानस्टू टू टू एस वानस्टू टू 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 गया है हो तुो एस वान और ग्रूप नंबर यह ना में बुल गया तो देखे इसका जो विलेंचेल कि यह और ग्रूप नंबर बने में एसका पेरियार क्या होगा मैंने क्या बोला था जो highest number of principal quantum number होते that is 2 तो चेक कर को चेक करके देखो unpredictable lithium is present in group number 1 and pair of number 2 तो चलो एस ब्लोक का और भी एक example ले ले लेते हैं मेंगनेशियम मेंगनेशियम का कितना है 12 तो क्या होगा 1s2 2s2 2p6 3s2 तो सबसे पहले बताओ period उसके बात बताओ इसका group उसके बात बताओ इसका ब्लॉक सबसे पहले हम लोग पेरियाड लिए लिकालने का formula क्या है ता highest number of principle quantum number and what is this 3 तो obviously it is present in period 3 next क्या बोला था group और एस ब्लोक का group निकलने का तो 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 ही क्या है वो ग्या है जो लास्ट शेल है उसमें कितना electron है दो ही electron मतलब यह group number 2 में है got it और ब्लॉक निकलने का तरीका क्या है very easy the last electron जो शाप शेल में जाएगा वही इसका ब्लॉक होगा मतलब यह क्या है एस ब्लॉक ओके लेट अप लोग और भी example ले सकते हो लेके करना कड़के देखना हो गया मिटा सकता हूं लिख लिया ओके गुड़ ओके नाओ फॉइल सेख पॉल पी ब्लॉक ठीक है तो पी ब्लॉक के लिए क्या करना है वह रूल मैंने यहाँ पर लिख देखो मैंने ठीक दिया क्या हरना है टूटेल नंबर अफ बेलेंच इलेक्टरन प्लास तेन करना है टूटेल नंबर अफ बेलेंच इलेक्टरन प्लास तेन ओके चलो कोई भी example लेलो सब्सक्राइब क्या लेले थे फॉस्परास लेले फॉस्परास का कितना होदा है 15 1s2 2s2 2p6 3s2 3p3 ओके सबसे पहले मुझे बताओ what is the block इसके बाद बता what is the period कि बता what the group obviously last level कहां पे एंटर कर रहा है पी में तो इसके बाद यह क्या होता है last तो अभी ग्रूप बताओ अभी एसका टूटल नमबर होगा उसके साथ 10-8 करना है तो बेलेंस इलेक्टरन कितना है यहां पर है तो बेलेंस इलेक्टरन इस फाइब फाइब के साथ 10-8 कितना हो जाएगा 15 एकट इस इन ग्रूप 15 है कि नहीं वाज आ रहा है येस गुड तो चलो और एक एक जांपल लेकर हम लोग इसको खतम कर देता है पी ब्लोग को यह है 17 तो 1-2 2-2 2-6 3-2 3-5 इस इस वाट 3-5 हो गया तो बताओ उसके लिए दा ब्लोग पर टीज़ पेरियाट पर इसके साथ और भी बताओ भाट इस था फेलेंस इलेक्टरॉन यह भी होगा भी होगा उसलों कोई ब्लॉम नहीं है यह यह चौक से लिखने से क्या होता है बताई यह जो डास जाना है अंदर गूज़ जाता है इसे मेरा आखे का प्रोब्लम है उपर से कोई बात नहीं मज़े से लिखो मज़े से परो ओके पताओ ब्लॉक क्या होगा और यह सिल भी ब्लॉक का रूल क्या है पिलेंस इलेक्ट्रन के साथ आदध्ट्रन तो घ्र है तो ग्रूब केटना हो जाएगा द्लाब 17 तो बता ओम भी सेवेंटीन ग्रूब को क्या कहा जाता था येस येस इज़ हैलोस इस नोन अज है ठेक है चलौब के लिए एपटी लेख पी लिए जख लिए अभी हम लोग के लिए तो दी ब्लोक के लिए क्या होगा चलों लेखो मैं नाओ टीक्ति के ढूब है क्या करना ही ब्लोक में कहां से काता है घ्रूप हँर सटूनेश ब्लोक लेक्टिक टो ध्लोक के लिए क्या नहीं है देखो मने वापे लिख दिया total number of valent shell electron in the outermost shell simply the group number तो लिख लिख लिया वापे मने लिख दिया क्या लिखना है total number of valent shell electron total number of valent shell electron is the group number simply that is the group number ok verify code let's take example suppose ले लो scandium scandium कितना है 21 लिखओ 1s2,2s2, 2p6,3s2 3p6, 4s2, 3d1 लिख लिया में लिखनाई configuration अभी आप लोगों को मुझे बताना है what is the block सबसे पहले बताओ इसका बैलेंचल इलेक्ट्रोन क्या होता है इस पूरेस्टू 3D1 इस दा इट इस फैलेंचल पूर क्या होगा आल्टीमेट और ये 3-1 आल्टीमेट और ये 3-1 पहलब imperial के ऑध गाल्टीमेट अभी बताए थमेट हुआ से कहां udah हूं लेक्टरा आप इंटर कर रहा है दै थे यह वीडियो देख रहे हो ना इसका जो प्लेलिस्ट है उसमें चेक करो एक वीडियो है एंड प्लास एंड रूल पापे मैंने क्या बता है था कैल्कुलेशन output energy जिसका energy ज्यादा होगा उसको लास्ट में रेक्डन मिलेगा थीक है मतलब घर में अगर सब LIVE है तुम स्बस्वेस्टी में आता है इसलिएzeniu मारे टेलीक केला वी और मता पापा सब्सवेश्र केकोर्ड क्या अब पापा के रहे सबस्क्राइब लेता है तो आपका दिखने का तरीका के साहें तो चलो मैं हम लोग हमेशा के मेंश्टी का अपना लाइप के साथ कंपेर करके परेंगे तब क्या है उपना प्रिंशिवल कौंटम नंबर यहां पर फोर है तो इस अपर यहां पर सारा में सबसे हैस तो इन प्रियोड इस प्रोर और गूरूप गूप बताने के दू ब्लग् का क्या तो छीपनल निया है मतलब 3 मतला है सो घृजित ओके तो लासमें लिखा रहे एजी येज़ी यह भी कोई पुछने का बात है क्या मताक तो होते रहेगा उसके साथ पढ़ना भी है तो तुम लोग खुद चेक करके देखना क्रोमियम चेक करो क्या होगा 4S1 3D 5 ठीक है इसमें पेडियोट कितना होगा हाइस नंबर कितना है 4 मतलब 4 पेडियोट में ग्रूप कितना होगा कितना है 6 1 5 6 6 6 मतलब यहीं इसका क्या होगा गुरूफ हो जाएगा और यहीं भी इसका क्या हो जाएगा और ब्लॉग और ब्लॉग अब्लॉग के बाद में मुझे बताने का पसंद नहीं है क्यूंकि इससे ज्यादा कोईशन नहीं बनता है फिर भी बता रहा हो क्योंकि नहीं बोलों कि सार को आता नहीं से बता नहीं ठीक है तो याद रखना है मैंने आप लिग देखो all elements are placed in the group 3 group 3 and group 3 B ठीक है देखो एक्षिल ये मेंडेलियन का गुजो गुरूप था उसी टाप का गुरूप है तो इसलिए ज्यादा दरने का जुरत नहीं है ठीक है एक्षिल क्या होता है जो ला होता है ना ला लेंथे नम पापे तरको ने स्टार मार्क दिया हुआ है घ्र सव हमें उसका नचे ही छेड्य विए देल Gospel ने ढेरे सब्सक्राण बशुआ हुआ है और जो एक्टिनीव में ठील की था ऑफंसिव है आगार तुम नोग देख सकते भूं और उसका नीचे ही क्या रेता है यह हुआ लिन एक्तिनियम रहता है एक्तिनोट रहता है सो इसे रोन आज ग्रूप 3B ओके यहाज ज्यादा कुछ नहीं बनेगा पट जानने में तो कोई प्रोब्लम नहीं है इसलिए सिखलो ओके गाइस तो इसी तरह आप लोग क्या कर सकते हो आप लोग क्या करना है तो क्या करना है फिल फ्री यू कन आक्स में एनी टेम तो तो तील देन पटाह करते रहना और आपना ख्या लखना आप अब गुद दे